नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं icici bank के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स के बारे में। अभी कुछ ही मिनट पहले icici bank ने अपने क्वार्टरली रिजल्ट्स को अनाउंस कर दिया, तो चलिए देखते हैं इस बार कंपनी ने कैसा प्रदर्शन किया है। तो अभी हम आ गए हैं icici bank के स्टैंड अलोन क्वार्टरली रिजल्ट्स की तरफ और सभी फिगर्स रुपीज इन करोड़ में दी गई हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं कंपनी की टोटल इनकम। पिछले साल कंपनी की इनकम जहां सत्ताईस हज़ार उनहत्तर करोड़ रुपए थी, वो इस साल बढ़कर तैंतीस हज़ार पाँच सौ उनतीस करोड़ रुपए हो गई है, जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे इकतीस हज़ार सतासी करोड़ रुपए से बढ़कर ये तैंतीस हज़ार पाँच सौ उनतीस करोड़ रुपए हो गई है। कंपनी की इनकम को अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कैलकुलेट करते हैं तो इसमें तेईस प्रतिशत की जंप देखने को मिल रही है। अब देख लेते हैं कंपनी के एक्सपेंसेस यानी कंपनी के खर्च कैसे रहे हैं। तो पिछले साल कंपनी के खर्च जहां सोलह हज़ार नौ सौ इक्कीस करोड़ रुपए के थे, वो इस साल बढ़कर बीस हज़ार दो सौ अट्ठावन करोड़ रुपए के हो गए हैं, जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे उन्नीस हज़ार चार सौ सात करोड़ रुपए से बढ़कर ये बीस हज़ार दो सौ अट्ठावन करोड़ रुपए हो गए हैं। कंपनी के एक्सपेंसेस को अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कैलकुलेट करते हैं तो इसमें लगभग 19 प्रतिशत की जंप देखने को मिल रही है। अब इनकम में से एक्सपेंसेस को माइनस करते हैं तो हमें मिलेगा प्रॉफिट। तो देख लेते हैं इस बार कंपनी ने कितना प्रॉफिट जनरेट किया है। तो पिछले साल कंपनी का प्रॉफिट जहां छः हज़ार एक सौ तिरानवे करोड़ रुपए था, वो इस साल बढ़कर आठ हज़ार तीन सौ ग्यारह करोड़ रुपए हो गया है, जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे सात हज़ार पाँच सौ सत्तावन करोड़ रुपए से बढ़कर ये आठ हज़ार तीन सौ ग्यारह करोड़ रुपए हो गया है। कंपनी के प्रॉफिट को अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कैलकुलेट करते हैं तो इसमें चौंतीस प्रतिशत की जंप देखने को मिल रही है। अब क्योंकि हम एक बैंक के नंबर पढ़ रहे हैं तो सिर्फ प्रॉफिट से काम नहीं चलेगा, हमें देखने होंगे इनके प्रोविजंस और एनपीए। पिछले साल कंपनी के प्रोविजंस जहां 2007 करोड़ रुपए के थे, वो इस साल बढ़कर दो हज़ार दो सौ सत्तावन करोड़ रुपए के हो गए हैं, जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे एक हज़ार छह सौ चवालीस करोड़ रुपए से बढ़कर ये दो हज़ार दो सौ सत्तावन करोड़ रुपए हो गए हैं। प्रोविजंस बेसिकली बैंक के लिए वो पैसा होता है जो उन्हें लगता है कि वो वापस नहीं आने वाला, और इनका बढ़ना कंपनी के लिए एक नेगेटिव पॉइंट होता है। अब चेक कर लेते हैं एनपीएस। तो पिछले साल कंपनी के एनपीए जहां 4.13 परसेंट थे, वो इस साल कम होकर 3.07 परसेंट हो गए हैं। वहीं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे 3.19 परसेंट से कम होकर ये 3.07 परसेंट हो गए हैं। तो कंपनी के एनपीएस ईयरली और क्वार्टरली दोनों में ही कम होते हुए दिख रहे हैं, जो कि कंपनी के लिए एक पॉजिटिव पॉइंट है। अब देख लेते हैं कंपनी का ईपीएस यानी अर्निंग पर शेयर। तो पिछले साल कंपनी का ईपीएस जहां 8.93 था, वो इस साल बढ़कर 11.92 हो गया है, जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे 10.86 से बढ़कर ये 11.92 हो गया है। अब अंत में कंक्लूड किया जाए तो इनकम बढ़ती हुई दिख रही है, वहीं प्रॉफिट भी इनके बढ़े हैं। इसके अलावा एनपीएस डाउन हुए हैं। एक कंसर्न सिर्फ प्रोविजंस को देखकर किया जा सकता है। अब क्योंकि ये रिजल्ट्स मार्केट क्लोज हो जाने के बाद आए हैं तो मंडे को देखना होगा मार्केट इस पर कैसा रिएक्शन देता है। और हाँ दोस्तों, इससे पहले हमने येस बैंक के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स को भी कवर किया। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा तो उसका लिंक ऊपर आई बटन में नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसे भी जरूर देखिए। तो ये हमने देखा icici bank के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स को। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों को और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।